दोस्तों, आज हम रिव्यू करेंगे एक बहुत ही अच्छी मेडिकेटेड सोप के बारे में, जिसका नाम है Tetmosol soap. स्किन इन्फेक्शन हो जाने पर बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव मानी जाती है। बहुत सारे डॉक्टर इस सोप को प्रिस्क्राइब करते हैं। तो चलिए आज अच्छे से जान लेते हैं इस टेटमोसोल मेडिकेटेड सोप के बारे में। ये सोप कब यूज़ किया जाता है, क्या बेनिफिट्स देखने को मिलते हैं, इस सोप का प्राइस, प्रिकॉशंस, साइड इफ़ेक्ट और इस सोप से रिलेटेड बहुत सारी बातें आज हम इस video में क्लियर करेंगे। तो video को आप एंड तक ज़रूर देखें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह की नॉलेजेबल video आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए video स्टार्ट कर लेते हैं। Tetmosol soap पिरामल कंपनी के द्वारा बनाई जाती है और सेवेंटी फाइव ग्राम की सोप होती है, जिसका एम आर पी नाइन्टी फाइव रुपये होता है और इसमें आपको मोनोसल्फिरम नाम का एक साल्ट देखने को मिल जाएगा। अब हम जान लेते हैं इस सोप के बेनिफिट्स के बारे में। टेटमोसोल मेडिकेटेड सोप है जो कि स्किन इन्फेक्शन हो जाने पर यूज़ की जाती है, जैसे ईचिंग, इरिटेशन, रैशेस, रेडनेस, मतलब स्किन में दाद खाज,खुजली हो जाती है या फिर दाने स्किन पर हो जाते हैं, खुजलाते खुजलाते स्किन पर लालीपन आ जाता है, स्किन खुरदुरी हो जाती है। ऐसी कंडीशन में Tetmosol soap का बहुत इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलता है। और इसके अलावा स्किन पर जलन होने लगती है, छोटे बड़े दाने स्किन पर निकल आते हैं, स्किन डैमेज होने लगती है। इस तरह की सभी एलर्जिक कंडीशन में इस सोप का बहुत इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलता है। Allergic inf allergic infection, allergic reaction, चर्म रोग किसी भी तरह का है, आप इसे आराम से ट्राई कर सकते हैं और इस सोप का रिजल्ट भी बहुत इफेक्टिव देखने को मिलता है। आप इसे आराम से यूज़ कर सकते हैं। डॉक्टरों द्वारा भी इस सोप को बहुत ज़्यादा रिकमेंड किया जाता है। जो स्किन वाले डॉक्टर होते हैं, डर्मेटोलॉजिस्ट, उनके द्वारा भी इस सोप को प्रिस्क्राइब किया जाता है। और गाइस, बच्चे बड़े सभी इसे आराम से लगा सकते हैं, किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये थे इसके कुछ बेनिफिट्स। अब हम जान लेते हैं प्रिकॉशंस यानी सावधानियाँ। दोस्तों, आपने इस सोप को ओनली एक्सटर्नल यूज़ करना है, मतलब कि जैसे आँख में या फिर नाक में, मुंह में, इस तरह से आपने अंदर की तरफ नहीं लगाना है। आपने ओनली इसे बॉडी पर अप्लाई करना है, एक्सटर्नल यानी बाहर की तरफ। और इस सोप को यूज़ करने से पहले एक बार इसकी एक्सपायरी ज़रूर चेक कर ले। और गाइस, टेटमोसोल फ्रेगनेंस सोप है जिसे आप डेली यूज़ भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अगर आप इसे रोज़ाना यूज़ करना चाहते हैं तो इसमें अच्छी खासी खुशबू भी होती है, तो आप इसे डेली भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये थे इसके कुछ प्रिकॉशंस। अब हम जान लेते हैं साइड इफ़ेक्ट के बारे में। कॉमन साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो वैसे तो इस सोप का कोई खास साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलता, लेकिन कभी-कभी एक आध पर्सन को स्किन पर जलन हो सकती है। इस तरह का कॉमन साइड इफ़ेक्ट कभी-कभी एक आध पर्सन को आ जाता है। अब हम जान लेते हैं आपने Tetmosol soap को अप्लाई कैसे करना है। आपने गुनगुने पानी से बॉडी को या फिर फेस को गीला कर लेना है उसके बाद इस सोप को अप्लाई करें। बस इतना आपने काम करना है और जो अफेक्टेड एरिया है वहाँ पे आपने और अच्छे से लगाना है। बस इतना सा काम आपने करना है। उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी video आपको ज़रूर पसंद आई होगी। इसी तरह की video देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।